सबसे पहले भारतीय जनमानस के आधार मेरे आराध्य प्रभु श्री राम की पंक्तियों से शुरुआत करती हूँ।
स्वागत
आप सभी का आशीर्वाद, आप सभी का प्रेम, आप सभी का समर्थन यहां से ले जाना चाहती हूँ। देखिएगा।
जी।
नहीं चंदन से कम कण कण जहां जन्मे थे रघुनंदन,
वाह।
नहीं नहीं चंदन से कम कण कण जहां जन्मे थे रघुनंदन, धरा वो धाम से बढ़कर जहां जन्मे थे रघुनंदन, धरा वो धाम से बढ़कर जहां जन्मे थे रघुनंदन। विकल विकल धरती को देने त्राण पापों से दशानन के, विकल धरती को देने त्राण पापों से दशानन के, मनुज तन में अवधपति के यहाँ जन्मे थे रघुनंदन।
वाह वाह वाह, जय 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 जय।
बहुत आभार, बहुत आभार। और लिए लिए अनुपम मनोहर रूप मन में राम बसते हैं, लिए लिए अनुपम मनोहर रूप मन में राम बसते हैं, वो रसना धन्य है जिस पर वो आठों याम बसते हैं, वो रसना धन्य है जिस पर वो आठों याम बसते हैं।
वाह।
बने आदर्श सतपथ सदविचारों संस्कारों के, बने आदर्श सतपथ सदविचारों संस्कारों के, करोड़ों काम के छवि धाम वो निष्काम बसते हैं।
वाह वाह, जय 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 जय।
धन्य है जिस पर वो आठों याम बसते हैं। और जैसे कि आप सभी को पता है कि राम मंदिर बनना न्यायालय में सालों से विलंबित था, विचाराधीन था। अब राम मंदिर बनने वाला है, तो मैं ये चार पंक्तियां आप सभी के तालियों के माध्यम से, आप सभी के आशीर्वाद से अयोध्या पहुंचाने का प्रयास करती हूं।
स्वागत स्वागत जी।
छवि छवि मन में बसी जिनकी, वही छवि धाम बैठेंगे।
वाह वाह, हाँ
छवि छवि मन में बसी जिनकी, वही छवि धाम बैठेंगे।
बैठेंगे।
लला बनकर अवध में अब प्रभु श्री राम बैठेंगे।
वाह वाह,
लला लला बनकर महल में अब प्रभु श्री राम बैठेंगे। मनुज का रूप लेकर के जगत को तारने आए, मनुज का रूप लेकर के जगत को तारने आए, वो तारणहार पालनहार प्रभु श्री राम बैठेंगे।
बैठेंगे।
वो तारण हार पालनहार प्रभु श्री राम बैठेंगे।
वाह
बहुत आभार।
हालांकि राम जी के लिए आपकी तालियां बहुत कमजोर थी, मैं चाहती हूं एक बार जोरदार तालियों से मेरा ना सही
जोरदार तालियां, जोरदार तालियां। हमारे थरवई के लोग हैं, बड़े बुद्धिजीवी लोग हैं, दानिश्वर लोग हैं।
जी, बहुत आप
ये लोग कविता एकदम पीते हैं, सुनते हैं, हाँ एकदम उसमें डूब के जो है, तो ऐसा नहीं है, सुन रहे हैं सब इसे।
मेरे समक्ष मेरे सभी युवा भाई बैठे हुए हैं। मैं इन चार पंक्तियों में उन्हें कुछ सलाह देने की कोशिश करती हूँ। किनका हमें सबसे अधिक सम्मान करना चाहिए, किसका स्थान ईश्वर से भी बढ़कर हो जाता है, इन चार पंक्तियों में बताने का प्रयास करती हूँ।
स्वागत।
देखिएगा। प्रभु के मूरत जैसी मेरे मात पिता की सूरत है, प्रभु के मूरत जैसी मेरे मात पिता की सूरत है, इनके आशीषों की जीवन में हर हाल जरूरत है, इनके आशीषों की जीवन में हर हाल जरूरत है।
वाह वाह
झंझावातों के बीहड़ में सुगम पंथ मिल जाएगा, झंझावातों के बीहड़ में सुगम पंथ मिल जाएगा, हर कर्मों की इनके ही हाथों में शुभ्र मुहूर्त।
वाह वाह वाह, जय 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 जय।
प्रभु के मूरत जैसी मेरे
बहुत ये जोरदार तालियां, जोरदार तालियां, हौसला अफजाई करती हुई आदरणीय मीरा तिवारी जी।
की सूरत है। बहुत आभार, बहुत धन्यवाद।
माइक पर Sakshi tiwari,
अपनी परिचय की पंक्तियों से आप सभी को जोड़ती हूँ।
स्वागत।
नन्ही सी कलम हूं मैं पर काम बड़ा कर दूं, नन्ही सी कलम हूं मैं पर काम बड़ा कर दूं, आशीष मिले सबका तो नाम बड़ा कर दूं, आशीष मिले सबका तो नाम बड़ा कर दूं, छोटा या बड़ा हमको किरदार बनाता है, छोटा या बड़ा हमको किरदार बनाता है, आगाज तो छोटा है अंजाम बड़ा कर दूं, आशीष मिले सबका तो नाम बड़ा कर दूं।
हाँ, वाह वाह जी, वाह वाह वाह, बहुत बहुत बहुत
और देश की बेटियों के हवाले से ये चार पंक्तियां पढ़ती हूं।
स्वागत स्वागत।
मैं लेके तिरंगा ये सरहद तक जाऊंगी, मैं लेके तिरंगा ये सरहद तक जाऊंगी, सीमा पे खड़ी होकर इसको फहराऊंगी, सीमा पे खड़ी होकर इसको फहराऊंगी, झुकने ना कभी दूंगी, ये शान है हम सबका, झुकने ना कभी दूंगी, ये शान है हम सबका, ये स्वाभिमान अपना दुनिया को दिखाऊंगी।
वाह, सरहद तक। बेटियां बहुत बैठी है वहां।
मैं लेके तिरंगा ये सरहद तक जाऊंगी, सीमा पे खड़ी होकर इसको फहराऊंगी।
बहुत खूब, बहुत खूब। ये आदरणीय प्रकृति सोमवंशी जी द्वारा,
बहुत आभार। और इस धरा को प्रणाम करती हूँ, मातृभूमि को नमन करती हूँ और तिरंगे के सम्मान में ये चार पंक्तियां। अपनी इस माटी का सम्मान तिरंगा है, अपनी इस माटी का सम्मान तिरंगा है, भारत के जन जन का अभिमान तिरंगा है, भारत के जन जन का अभिमान तिरंगा है।
वाह, इस माटी का
जननी व जन्मभूमि है स्वर्ग से बढ़कर भी, जननी व जन्मभूमि है स्वर्ग से बढ़कर भी, अपने भारत भू की पहचान तिरंगा है,
जी है। वाह वाह, जिंदाबाद जिंदाबाद, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया जी
जन जन का अभिमान तिरंगा है। और मेरा मानना है कि देश में सबसे अधिक अत्यधिक जरूरी जो है वह है देश की एकता।
जी।
तो एकता के नाम दी चार पंक्तियां पढ़ती हूं।
स्वागत स्वागत।
अजमेर भी प्यारा है, प्यारी मथुरा काशी, अजमेर भी प्यारा है, प्यारी मथुरा काशी, हम मलय तमिल के हो या हो बंगला भाषी, हम मलय तमिल के हो या हो बंगला भाषी, पूरब हो या पश्चिम मतभेद नहीं कोई, पूरब हो या पश्चिम मतभेद नहीं कोई, हिंदू ना मुसलमान है, हम हैं भारतवासी,
हाँ, अजमेर भी जी जी, हाँ हाँ, वाह वाह वाह, जय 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 जय,
हम हैं भारतवासी, हिंदू ना मुसलमान है, हम हैं भारतवासी।
वाह वाह, क्या मुसलमान है भारतवासी, वाह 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 वाह। और ये हास्य के हुदहुद साइक्लोन चक्रवात तूफान हास्य के हुदहुद हमारे बीच में आदरणीय बिहारी लाल अम्बर जी का आगमन हो गया है।
देश के बड़े कवि
माइक पर आदरणीय sakshi tiwari
बड़े भाई अंबर जी का बहुत बहुत स्वागत है। देश के बड़े कवि हैं, मेरा सौभाग्य कि उनके समक्ष मैं पढ़ पाती हूँ। अच्छा, मामा है मेरे। <laughs>
जी जी, स्वागत स्वागत
देखिए मैं पुनः प्रयास करती हूँ, देखिएगा, आप सभी का आशीर्वाद उसी तरीके से चाहती हूँ
जी, स्वागत जी, स्वागत
जी। देखिए ये पंक्तियां,
जी,
किसके बदौलत किसके दम पर अपना हिंदुस्तान जिंदा है। मैंने इन चार पंक्तियों में बताने का प्रयास किया है और आप सभी की इस पे सहमति हो तो आपसे जोरदार तालियों का समर्थन चाहूंगी पंक्ति के अंत में। शहीदों का रगों में जब तलक बलिदान जिंदा है, शहीदों का रगों में जब तलक बलिदान जिंदा है, शहीदों का रगों में जब तलक बलिदान जिंदा है, समूचे विश्व में मां भारती का मान जिंदा है, समूचे विश्व में मां भारती का मान जिंदा है।
वाह,
खड़े सरहद पे जो दीवार बनकर काल दुश्मन के, खड़े सरहद पे जो दीवार बनकर काल दुश्मन के, उन्हीं रणबांकुरों के दम पे हिंदुस्तान,
हिंदुस्तान जिंदा है। जय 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 हो, जय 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 जय,
रणबांकुरों के दम पे हिंदुस्तान जिंदा है। और सदा माटी की सेवा में ही जिसका ध्यान होता है, सदा माटी की सेवा में ही जिसका ध्यान होता है, उन्हें ही राम से मतलब वही रहमान होता है, उन्हें ही राम से मतलब वही रहमान होता है।
वाह वाह
हमारी हमारी पीढ़ियां उस पर हमेशा नाज करती हैं, हमारी पीढ़ियां उस पर हमेशा नाज करती हैं। अमर हो जाता है जो देश पर बलिदान होता है, अमर हो जाता है जो देश पर बलिदान होता है।
वाह वाह वाह, जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद,
और ये चार पंक्तियां इसी संबंधित सुन ले।
स्वागत
है पोषक हम हिंसा के मगर डरते नहीं हैं हम। एकता और सौहार्द की भी बात करती हूं तब ये कहना मुझे जरूरी सम, जरूरी समझ में आता है।
जी,
है पोषक हम हिंसा के मगर डरते नहीं हैं हम, कभी नादान बैरी की फिक्र करते नहीं हैं हम। है पोषक हम हिंसा के मगर डरते नहीं हैं हम, है पोषक हम हिंसा के मगर डरते नहीं हैं हम, कभी नादान बैरी की फिक्र करते नहीं हैं हम। नहीं अभिमान ताकत पर हमें विश्वास खुद पर है, नहीं अभिमान ताकत पर हमें विश्वास खुद पर है। समर में मारते ही हैं मगर मरते नहीं हैं हम,
वाह वाह वाह, जय जय,
मारते ही हैं मगर मरते नहीं हैं हैं है पोषक हम हिंसा के मगर डरते नहीं हैं हम। बहुत आभार आप सभी का।
मेरी माँ मंच पे बैठी हुई है, तो मैं चाहती हूँ कि एक कविता जो मैंने बहुत शुरुआत में लिखी थी, शुरुआत के मंचों पर पढ़ी थी, आज मुझे पुनः याद आ रहा है, तो मैं आप सभी के समक्ष वो कविता रख दूं, फिर मैं अपना स्थान लूंगी, फिर जैसा आदेश होगा मंच का।
एक जोरदार तालियां, जोरदार तालियां बजाकर आदेशित करें। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया पढ़ रही हैं आदरणीय।
देखिएगा, मेरे मेरे चेहरे की रंगत देखकर माँ जान जाती है, मेरे चेहरे की रंगत देखकर माँ जान जाती है, यारों वो दिल के दर्द भी पहचान जाती है, यारों यारों वो दिल के दर्द भी पहचान जाती है।
हाँ हाँ हाँ, पहचान जाती है।
और बलाएं बलाएं इस जहां की कुछ नहीं कर पा रही मेरा, बलाएं इस जहां की कुछ नहीं कर पा रही मेरा, दुआ बनकर मेरी माँ हर जगह ही साथ जाती है, दुआ बनकर मेरी माँ हर जगह ही साथ जाती है।
वाह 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 वाह
और मुसीबत मुसीबत आए भी आए भी तो किस तरह आए मेरे ऊपर, मुसीबत आए भी आए भी तो किस तरह आए मेरे ऊपर, मुसीबत आए भी तो किस तरह आए मेरे ऊपर, हिफाजत की वो पोशीदा सा चादर डाल जाती है। और शर्मो शर्मो हया शर्मो हया लिहाज का जेवर लिए हुए, शर्मो हया लिहाज का जेवर लिए हुए, विरासत में यही देकर हुनर बच्चों को जाती है।
वाह वाह, हाँ हाँ जी, हाँ हाँ जी,
और अभागे हैं, अभागे हैं जो अपनी माँ को अपने संग नहीं रखते, अभागे हैं अभागे हैं जो अपनी माँ को अपने संग नहीं रखते, वो घर में है तो घर से हर मुसीबत भाग जाती है।
हाँ हाँ हाँ, जो अपनी माँ को, हाँ,
और मेरे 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 चेहरे की रंगत देखकर बहुत आभार।
वाह वाह वाह।